Hello friends, this is Pawan Sharma and I welcome you all to my channel. Guys, बात करते हैं Intraday Stocks के लिए जो रहेंगे फिफ्थ ऑफ अक्टूबर। एक छोटी सी एडवाइस कि जब भी आप जो हैं स्टॉक मार्केट में आते हैं, पहली बात तो हंड्रेड परसेंट ना तो सुने, ना ही यकीन करें, ना ही उसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश करें। आपको करना क्या है, आप अगर जो है हंड्रेड ट्रेड लेते हैं और करंट में अगर आप सेवेंटी से ज्यादा या सेवेंटी फाइव ज्यादा आपके सक्सेसफुल ट्रेड हैं, तो बस आपको जो बाकी तीस हैं उनके ऊपर फोकस करना है, ताकि आपके जो है रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करके अपने स्टॉप लॉसेस को कम किया जा सके और जो पैसा आपने कमाया है सेवेंटी स्टॉक से उसको बचा सके। All you have to do is just focus on your risk management. बात करेंगे Nifty के बारे में। यूएस का स्टिमुलस पैकेज था, स्टिमुलस पैकेज में आपने देखा कि मार्केट गैप अप ओपन हुआ, वहीं से भागना शुरू कर दिया। उम्मीद ये थी कि जो है अगर ये कंटिन्यू रहता तो ये इलेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के ऊपर जो है हमारी क्लोजिंग फिर से बुल मार्केट को जो है सपोर्ट करती, लेकिन ट्रंप साहब बीमार पड़ गए, होप फॉर स्पीडी रिकवरी, तो उनके बीमार पड़ने की वजह से जो है मार्केट में काफी उथल-पुथल रहेगी अब मंडे को। दूसरी बात अगर बात करें BankNifty की, तो BankNifty में लोन मोरेटोरियम का आपको पता चली गया है। लोन मोरेटोरियम में सरकार ने कहा है, गवर्नमेंट ने कहा है कि हम जो हैं मोरेटोरियम को जो है सपोर्ट कर रहे हैं और दो करोड़ से ऊपर का जो भी इंटरेस्ट जनरेट हो रहा है उसको तो देना पड़ेगा, लेकिन दो करोड़ से नीचे का सबका माफ कर दें। मतलब वो ध्यान दे रहे हैं जो स्मॉल इंडस्ट्रीज हैं उनको जो है रिलीफ देने का। लेकिन वो रिलीफ कहां से मिलेगा? हमारे फिस्कल स्टिमुलस पैकेज से। तो मतलब इकोनॉमी के ग्रो करने के जो पैसा बचा था वो अब उनको प्रोवाइड किया जाएगा। तो दोनों कंडीशन जो है ना, एक तरह से जो है BankNifty के लिए अच्छा भी है लेकिन इकोनॉमी के लिए बुरा भी है। तो अब ये जो है ट्रंप साहब और ये जो न्यूज है ये कैसे रिएक्ट करेगी मार्केट, ये बहुत देखने वाली बात है। इसलिए जल्दबाजी मत कीजिएगा, ये मेरी एडवाइस है आपसे। थोड़ा सा वेट कीजिएगा, पता चल जाएगा अच्छे से, अभी नहीं मतलब मंडे को। तो चलिए बात करते हैं Chart Analysis के बारे में और जानने की कोशिश करते हैं कौन से चार्ट को हमें बाय करना है और उनके पीछे क्या रीजन है। शुरुआत करते हैं Nifty के साथ में। तो Nifty में अगर जैसे मैंने आपको बताया कि Nifty में अभी जो है तीन चीजों का ध्यान रखना है। पहला तो रेसिस्टेंस है, इमीडिएटली पाँच सौ पे है।
और उसके ऊपर स्ट्रॉन्ग खड़ा है 600। नीचे की तरफ इमीडिएटली जो है 11300 पे है और 200 पे है। मतलब अगर बात करें तो आज इस बार की जो रेंज है वो 200 से लेके 600 के बीच में हो सकती है और पॉसिबिलिटी है कि वो 300 से 500 के बीच में ट्रेड करे और 400 के आसपास एक्सपायर कर जाए। इसीलिए बड़ी मूवमेंट का उम्मीद मत कीजिएगा जब तक ये वाला रेंज और ये वाला रेंज ब्रेक ना हो। मार्केट वॉलेटाइल रहेगा और रेंज बाउंड रहेगा, ये जो है करंट डेटा हमें बता रहा है। BankNifty की बात करते हैं। BankNifty में आपको याद होगा, BankNifty में जिसमें मैंने कहा था कि यहां से twenty twenty one five hundred के बाद में सीधा जो है मार्केट ऊपर भागेगा 22,000 के लिए, बीच में कोई रेसिस्टेंस नहीं है। सिमिलरली अब हमारे पास में 22,600 का एक रेसिस्टेंस है, तो अगर BankNifty इसके ऊपर क्रॉस कर जाती है तो 23 फ्लिक ऑफ टाइम में पहुंच सकता है, क्योंकि इसके ऊपर कोई रेसिस्टेंस नहीं बचा है। नीचे की तरफ गिरती है तो मार्केट में 22,000 का भी करंट सपोर्ट बचा है। अगर ये स्लिप हो गया तो वापस से 21,500 रहेगा। तो जैसे मैंने कहा आपसे कि मोरेटोरियम और जो स्टिमुलस फिस्कल पैकेज है दोनों अगर मिक्स होते हैं, हो सकता है यही ना हमारे पास आ जाए कि हमने जो है स्टिमुलस पैकेज में इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट माफ कर दिया, तो we never know. इसीलिए थोड़ा सा वेट कीजिएगा, मेरी एडवाइस है, जल्दबाजी मत कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे चेंजेस जब आते हैं मार्केट में तो मार्केट को डिसाइड करने में टाइम लगता है। तो ये था हमारा BankNifty के लिए। चलिए बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में भी। भारती एयरटेल, भारती एयरटेल में ये सपोर्ट है हमारा, गिरा है, फिर से ऊपर गया, फिर से गिरा है और लास्ट में आके उसने बुलिश हरामी टाइप का एक पैटर्न बनाया है। अब बुलिश हरामी पैटर्न जो होता है बाई साइड पे होता है, तो अगर मार्केट पूरी की तरह जो है बुलिश है तो ये जो सपोर्ट पे उसने बाउंस बैक किया है ये उसके लिए एक अच्छा राइज प्रोवाइड करेगा। तो अगर भारती एयरटेल कल अपने जो हाई को ब्रेक करके ऊपर की तरफ जाती है ना, तो I would say कि कुछ नहीं तो 4-5% तक भाग जाएगा अगर ये सक्सेसफुली इसके ऊपर क्लोज कर जाता है तो। अगले ट्रेड की बात करें, ये है हमारा अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट में देखिएगा, एक यहां से गिरा, फिर ऊपर गया, फिर गिरा, फिर ऊपर गया, और अब यहां से एक जो है वो बना दीजिए। मतलब ये है डबल बॉटम बनाया है और डबल बॉटम के बाद में ऑलमोस्ट अपने जो है ब्रेकआउट जोन पे आ चुका है। इसमें दो चीज ध्यान रखने वाली बात है, एक तो ब्रेकआउट जोन है हमारे पास में, लेकिन ब्रेकआउट जोन से पहुंचने से पहले 197 से लेके 221 तक गया है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो राइज हुआ है वो सडन राइज है। सडन राइज यहां भी हुआ था, यहां भी हिट हुआ था। हो सकता है अगर ये ब्रेक करके इसके ऊपर सस्टेन कर लेगा थोड़ी देर तो ऊपर भागेगा, नहीं तो ये वापस गिरेगा और गिरने का जो है ये आपके पास 208 210 तक लेवल भी नीचे गिर सकता है। तो ये दोनों चीज का ध्यान रखिएगा प्लीज।
अगले स्टॉक की बात करें, अगला स्टॉक है हमारा टाटा स्टील में। तो टाटा स्टील में पहले पैटर्न देखते हैं। स्टॉक गिरा, ये हमारा सपोर्ट जो सपोर्ट था, सपोर्ट को क्रॉस किया, वापस उसको होल्ड किया, मतलब ये जो है अब सपोर्ट रहेगा टाटा स्टील के लिए। अगर ये गिर जाता है तो वापस इस पे आएगा, और जैसे आपने भारतीय एयरटेल में समझा था, अगर यहां से बाउंस करेगा तो तेजी के साथ ऊपर जाएगा इन टाटा स्टील। अगला स्टॉक है हमारा आयशर मोटर का। आयशर मोटर में पहले समझिए, ये एक हो गया आपका। एक छोटा पॉइंट और समझना है, वो ये है, ऑटो नंबर्स में आयशर मोटर ने अराउंड 9% की ग्रोथ पोस्ट की है, मतलब स्टॉक में राइज के चांस ज्यादा है और तीन दिन की कंसोलिडेशन बता रही है कि कहीं ना कहीं जाके वो राइज सपोर्ट भी कर रहा है। तो मतलब ये कहे कि ये अपने जो है रेजिस्टेंस को ब्रेक कर लेगा तो एक बड़ी राइज जो है हमें देखने को मिलेगी इन आयशर मोटर। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि चार्ट्स आपको क्या बात कर। अगर आपको स्टॉक मार्केट को प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम बनाना है इन फ्यूचर, तो आपको जो है chart trading, proper stock selections, कैसे लेवल्स को आइडेंटिफाई करते हैं और कैसे आपको ये पता करना है कि आज मार्केट में पॉजिटिविटी रहेगी या नेगेटिविटी रहेगी, तो उसके लिए आपके पास में एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। उसके लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेक्निकल ऑनलाइन प्रोग्राम पर, जिसमें आपको ये हर चीज सिखाई जाती है। लेकिन अगर आपके पास में टाइम कम है, आप नहीं चाहते चार्ट ट्रेडिंग करना, तो आप थोड़ी सी नॉलेज के साथ में, मतलब आज मार्केट ऊपर जा सकता है या मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, उस बेसिस पे भी आप ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट रेंज बाउंड हो तो भी आप पैसा कमा सकते हैं। उसके लिए आपको Options Strategy सीखना पड़ेगा जो हमारे वीकेंड क्लासेस होते हैं। तो अगर आपको दोनों प्रोग्राम के बारे में ज्यादा जानना है तो आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं nine seven double one four double one double zero seven to know more about our training program. तो चलिए वीडियो चलिए अब जानते हैं कि कहां हमें बाय करना है, कहां हमें सेल करना है on the basis of their levels. Recap के लिए आप हमारा दूसरा वीडियो देखिएगा। उस रिकैप में हम बात करते हैं कि आपने कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज हैं जो मिस की हैं या आपसे कोई गलती हुई है तो वो आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Recap is basically back testing जो आपको बहुत सारी हेल्प प्रोवाइड करती है in your future trades also. Moving average के बेसिस जो मैंने आपको लेवल्स बताए थे उनमें से बहुत सारे मूविंग एवरेज के बेसिस पे बताए जाते हैं, तो आप एक बार देख लीजिएगा मूविंग एवरेज के बेसिस पे कहां पे सपोर्ट कहां पे रेजिस्टेंस मिल रहा है। बात करें अगर भारतीय एयरटेल के बारे में, 436 के ऊपर बाय करेंगे, 440, 445 के टारगेट्स रहेंगे, 428 के नीचे सेल करेंगे, 423 और 419 के टारगेट्स रहेंगे। और गाइस रिस्क मैनेजमेंट को स्ट्रांग बनाइए ताकि जब भी आप प्रॉफिट में रहते हैं तो मार्केट वो पैसा आपसे ना ले पाए। थोड़ा बहुत लॉस होता है तो वो तो सबके साथ होता है, लेकिन जो प्रॉफिट आपने कमा लिया उसको सेफ रखें।
अंबुजा सीमेंट को बाय करेंगे 223 के ऊपर, 225, 227 के टारगेट्स रहेंगे, 219 के सेल करेंगे, 217 और 215 के टारगेट्स रहेंगे। टाटा स्टील को बाय करेंगे 368 के ऊपर, 372, 375 के टारगेट रहेंगे, सेल करेंगे 362 के नीचे, 358 और 355 के टारगेट्स रहेंगे। जैसे मैं आपसे हमेशा कहता हूं, टिप्स के लिए पे मत कीजिए, हमें ज्वाइन कीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट। जो हम लाइव मार्केट में बेस्ट ट्रेड्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं, अननेसेसरी ट्रेड हम प्रोवाइड नहीं करते। अगर मैं आपसे कहता हूं कि कुछ नहीं है तो ट्रस्ट मी, कुछ नहीं होता, जबरदस्ती ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप जो हैं जब वॉलेटाइल मार्केट में एंटर करते हैं तो रिस्क आपका बढ़ जाता है। तो प्लीज अगर आपको हमें ज्वाइन करना है तो उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है below the video. Eicher motor को बाय करेंगे 2215 के ऊपर, 2235 और 2250 के आपके टारगेट्स रहेंगे, 2185 के नीचे सेल करेंगे, 2165 और 2150 के आपके टारगेट्स रहेंगे। Nifty को बाय करेंगे 11450 के ऊपर, पहला टारगेट 500, सेकंड टारगेट 550 रहेगा, क्योंकि जैसे मैंने कहा 600 का जो हमारे पास स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, तो पहले 500 का क्रॉस करें तब 600 की बात करेंगे। सेल करेंगे 380 के नीचे, फर्स्ट टारगेट 330, सेकंड टारगेट 300, उससे नीचे अभी हम नहीं सोच रहे क्योंकि वो हमारा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है at this point of time. BankNifty को 22350 के ऊपर बाय करेंगे, फर्स्ट टारगेट 500, सेकंड टारगेट 600, क्योंकि वही हमारा रेजिस्टेंस प्लेस किया गया है। BankNifty को सेल करेंगे 22150 के नीचे, फर्स्ट टारगेट 22,000 और 21,900 का सेकंड टारगेट रहेगा। और guys, a small disclaimer that all these videos which I create for your for education purposes, if you are taking it on our recommendation then do consult with your financial advisor before taking those trades. और guys, that's all for today, I will see you into my next video. जाने से पहले सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो पसंद आता है तो हमें बताइएगा कमेंट करके, और कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए लिंक्स अवेलेबल है, आप उनको यूज कर सकते हैं। That's all about it guys, I'll see you into my next video. Have a nice day, take care.